हेलो दोस्तों, आज हम आपको आम कलम करने का विधि बताएँगे। तो दोस्तों, आप इस तरह से आम के पौधे को गोल आकार में अच्छी तरह से काट लीजिएगा। तो दोस्तों, हमने इसे बहुत ही अच्छे तरह से काटने की कोशिश कर रहा हूँ। सो दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे, हमने बहुत ही अच्छे तरह से हमने आम के टहने को अच्छे तरह से काट लिया है। तो फ्रेंड्स, इसमें हम आम के पत्ते वाले हिस्से हिस्से जिसमें से देखिए पत्ते निकलने वाले हैं, हमने उसी को कलम करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग इस तरह से अच्छे तरह से इस तरह डाल के पन्नी के सहारे लपेट लेंगे ताकि इसमें हवा भी ना लगे और कलम करने में कलम अच्छे तरह से बने। तो दोस्तों, आप लोग भी अपने घर में इस तरह से अच्छे कलम कर सकते हैं किसी भी आम के पौधे को। तो दोस्तों, इसे आप अच्छी तरह से पन्नी के सहारे लपेट लेंगे। तो दोस्तों, हमने इसे बहुत ही अच्छी तरह से पन्नी से लपेट लिया है। तो चलिए दिखाते हैं कुछ दिन के बाद। सो दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे इसमें से बहुत ही नन्हे नन्हे पत्तियाँ आना शुरू हो गई है। तो दोस्तों, आप भी इस तरह से अपने घर में कलम कीजिए और हंड्रेड परसेंट आपका भी कलम बन जाएगा। तो दोस्तों, इसे हम आप लोग को पन्नी हटा के भी दिखाएँगे।
और दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब channel में नए हैं तो please हमारे channel को subscribe ज़रूर से कर दीजिएगा और घंटी वाला बटन को भी दबा दीजिएगा, ताकि इस तरह की वीडियो जब भी डालें आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह से आप भी अपने घर में कलम कर सकते हैं। धन्यवाद।